Jharkhand में जल्द पेसा कानून जल्द लागू नहीं हुआ तो केंद्र सरकार केंद्रीय अनुदान की 650 करोड़ की अगली किस्त रोक देगी। देश में jharkhand और उड़ीसा में ये कानून लागू नहीं हो पाया है। हालांकि इन दोनों राज्यों में आदिवासियों की बड़ी आबादी है।
देश में 1996 में ही पेसा कानून लागू हो गया, लेकिन jharkhand और उड़ीसा में ये कानून लागू नहीं हो पाया। यदि jharkhand में भी जल्द पेसा कानून लागू नहीं हुआ तो केंद्र सरकार अनुदान की 650 करोड़ की राशि रोक देगी। पंचायती राज विभाग के निर्देशक के मुताबिक पेसा कानून का ड्राफ्ट तैयार है और विधि विभाग में कानूनी परामर्श की प्रक्रिया चल रही है। जल्द यह एक्ट कैबिनेट में जाएगा।
14 विभागों से मंतव्य लिया गया था, उसके बाद ही ड्राफ्ट बना था। उसके बाद ड्राफ्ट प्रकाशित हुआ और प्रकाशित होने के बाद लगभग 262 बिंदु पे हम लोगों को सुझाव और आपत्ति प्राप्त हुए और जिसके पश्चात लगभग 145 बिंदु पर सुझाव को माना गया क्योंकि वो नियम संगत सुझाव थे। तो इस तरह से ड्राफ्ट तो तैयार था और वो अन्य विभागों को मंतव्य के लिए भी भेजा गया है, जिसके बाद वो कैबिनेट भेजी जाएगी।
निशा उरांव जल्द ही इसे कैबिनेट में भेजने की बात कर रही हैं, जबकि कुछ बुद्धिजीवी इसमें कई कमियां देखते हैं। मांडर से आदिवासी विधायक शिल्पी नेहा तिर्की के मुताबिक पंचायती राज विभाग के पेशा कानून एक्ट ड्राफ्ट में बहुत सारी कमियां हैं, जिनको दूर किए बिना एक्ट को jharkhand में लागू करने का कोई मतलब नहीं है।
कि अनुसूचित इलाके हैं, यहाँ पे अनुसूचित इलाकों के लिए यहाँ पे पी पेसा है। पी पेसा के तहत जो पारंपरिक ग्राम सभा है उसको ताकत दी गई है। अगर इस जो ढांचा है उसका मूल अस्तित्व को ही आप खत्म कर देंगे तो फिर ये क्या आदिवासी राज या पांचवी अनुसूची राज कहलाएगा? तो ये केवल पी पेसा का बात नहीं है, ये पूरे इस राज के अस्तित्व का बात है।
पेसा एक्ट jharkhand में 22 साल गुजर जाने के बावजूद भी क्यों नहीं लागू हो पाया, ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है, जबकि jharkhand में राजनीति ही आदिवासी मुद्दों पर ही की जाती है।
Jharkhand में पी पेसा कानून आखिर कब होगा लागू, एक बड़ा सवाल है। पंचायती राज विभाग ने जो ड्राफ्ट तैयार किया है वो आदिवासी संगठनों को मंजूर नहीं, तो आखिर इसका फैसला कब होगा? और जब तक नहीं होगा केंद्र से 650 करोड़ की राशि नहीं मिलेगी। कैमरामैन देवाशीष के साथ मैं Shahnawaz Akhtar, news11 Bharat, Ranchi.
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।